पतन के गर्त में जा चुकी हैं उनकी कोई विश्वसंता जन्ता के बीच पे नहीं रही और यह साफ पता चलता है कि कौन आदमी क्या फैंसला देगा यह आप उसका नाम जानकर उसकी जाती जानकर उसका रज्य जानकर मालूम कर सकते हैं जज बदलने से फैंसले बदल जाते ह तो आप एक बात समझ लीके जो लोग सोषते हैं कि न्याएय है न्याएय होना नहीं चाहिए न्याएय होता हुए नजर आना चाहिए कि इंदुस्तान के अदालतों में ड्रेस और एड्रेस इन दोनों की कीमत है आदमी की कीमत नहीं है तथे की कीमत नहीं है सच्चाई की कोई कीमत नहीं है उनमें से आपको बड़ा आश्चर होगा 32 जो है गुजरात की है तो गुजरात का क्या संब्द है कि सारे भगोडे जो ह यह संसद में बैठ कर संसद बनने लायक हैं, जैसे हमारे गोगोई साफ को राज्य सभा में बेजा गया है, ऐसे ही मुझे लगता है कि रेटायर होने के बाद इनको भी राज्य सभा में या लोग सभा में कहीं बेजा जाना चाहिए। आपको पता है यह संसद से तारद की गई है, तो अब ऐसे में राहूल गांदी के लिए क्या उप्शन बचा हैं और वो जो दस क्रिमिनल केस का जिक्र किया है, वो क्या ऐसे राहूल गांदी तो एक बड़ा अजीव सा महौल इस समय देश में चलना है, और वो महौल यह है कि ह आदमी एंटिसपेट करता है कि इस देश की संस्थाएं किस ओर जा रही है, मुझसे अगर एक शब्द में कहेंगे तो मैं कहूंगा कि हमारी सारी संस्थाएं पतन के गर्त में जा चुकी है, उनकी कोई विश्वस्थनता जंदा के बीच में नहीं रही, और यह साफ पता च चारा घोटाले में सजा मिन ली थी, तो एक दिन पहले मैं उनसे मिला, और लालू जी से मैंने पूछा कि आपको क्या लगता है कि कल आपके फिवर में क्या फैसला आएगा, उन्होंने का अगर जजज उंची जाती का होगा, तो मुझे हराल में पांच साल की सजा मिलेगी, अगर वो पिछडा होगा, तो मुझे बरी कर देगा, और अगर वो मुसल्मान होगा, तो मैं समझता हूँ कि मुझे सच में नहे बिलेगा, तो लोग जो है आज के समय में, हमारी अदालतों के बारे में जो कहते हैं, कि इंदुस्तान के अदालतों में ड्रेस और एड्रेस इन दोनों की कीमत है, आदमी की कीमत नहीं है, तथे की कीमत नहीं है, सच्चाई की कोई कीमत नहीं है, जज देखता है कि वादी कौन है, अगर वादी का नाम राहूल गांदी होगा, और उसका के गुजरात की अदालत पे होगा, तो आप मान के चलिए, उसको हराल में सजा मि लेगे अगर उसका नाम जो है राहूल गांधी होगा और उसके हैहाइ के दालत पे होगा तो नियाये की पैमाने जो हैं अब सच्चाई पर रही है पें आखें गई है अ हाथ और उसके तराजु वो लुठा एक नियाए बोलते हैं जिसमें कोई तर्क नहीं होता को सच नहीं होता को सच्छा ही नहीं होती इस लिए गलाथा नियादीज द्वारा तो इस तरह के कानून के लिए हमेशाँ एक शब्द इसमाल होता है यह बहुत बढ़ी अधा पहले जिसका नाम था अंधा कानून एक फिल्म भी बनी था अंधा कानून देखनी चाहिए और तब उन्हें पता जलेगे कि कानून अंधा कैसे होता है और कानून अंधा करने वाले लोग कौन है अब जो आपने का थे राहूल गांधी ने जो प्रिटिक्शन लगाई थी उस सूरत के जिस अदालत के पहले याब उनको दो साल के सजा दी तब इक सवाल ये उठा कि क्या किसी रेक्थी को अधिक्तम सजा विर आ सकती है और वो भी किस केसमें defamation case में और किस defamation case में, जिसमें पूनेश गांधी जिसने कि की केस दर्ज किया था, वो पहले अपने को यानि पूनेश मोधी नहीं लिखता था, उससे अपने को इस case के लिए लिखा, कि मैं पूनेश मोधी हूँ, और तब उससे यह सवाल उठाया, सवाल ही है कि राउल उनका सम्मंद गुजरात से क्यों होता है? वो गुजराती क्यों बोलते हैं? उनके मामा गुजराती क्यों होते हैं? देश में 154 अगर आज के समय में अमीर लोग हैं, तो उनमें से 122 गुजरात के हैं. देश के 45 भगोडे आएं, उनमें से आपको बड़ा आश्चे रहोगा 32 जो है गुजरात का क्या संबंद है कि सारे भगोड़े जो है देश का दन लूट कर चले आते हैं और वो गुजरात जिसको पहले हम इस बात के लिए पूछते थे कि उससे महात्मा गांधी जैसा आदमी दिया जिससे सदार पर जैसा आदमी दिया उस गुजरात के लोगों को को आज के समय में ये बताते हुए कि मैं गुजराती हूं शर्माती है महाराज के लोगों को शर्माती बताते हुए कि हम महाराज से हैं जहां के अजीत पवार हैं जहां के एकनाश हिंदे हैं जहां के ये लोग हैं यहां के फ्लाने लोग हैं तो लोगों की इजट उस जगें स से जुड़ी होती है वो जिस जगें से आता है पहले हिंदू शब्द जल्व इखा गया है तो इसको हिंद बोलते थे हिंदी बोलते थे अरब में हमें हिंदी बोला जाता था और हिंदी का एक मतलब यह होता था कि यह आदमी मांदार देश का रहा है यह जबान का पक्का है औ परिशितिया, देश, गाल, ये सब व्यक्ति के चन्त को गड़ती हैं. अब जो फैसला आया, जो बाते भी तक आई हैं, वो फैसले में क्या आ रहा है? फैसले में आ रहा है कि हमिन प्रच्छक जो जज़ हैं, उन्होंने कहा है अपने फैसले में कि उनकी सजापर रोक लगाने का कोई उचित्य नहीं है यह सजा जो ठीक है और उचित है और उन्होंने कहा कि अगर इस सजा पर रोक नहीं लगती तो यह राहूल गांधी के प्रती कोई अन्याय नहीं होगा और उन्होंने कहा कि राहूल गांधी जिस आधार पर सजा पर रोक लगाने की मांग कर रहे हैं उसका स्थित्र नहीं अपकी स्टित्र नहीं है रावल गांदी निया में अधालत की किताब में भी लिखें है जो केStdy całकु स्थित्र नहीं है अब जब अधालत होती है जर्डा रहुता है ना क्या पढ़ता है दलील जर्डेखता एक राउन की गोगोई साब को राज्य सभा बेजा गया है ऐसे मुझे लगता है कि रेटायर होने के बाद इनको भी राज्य सभा में लोक सभा में बेजा जाना चाहिए इनोंने का राहूल गांदी पर दस मुकदमे अलग अलग जगें चल ले हैं वीर साहंवर करके लड़केन ने उन पर म वाँनिंग जस्잖아 आपके सामने आया और उन्हों नॉस्पर फेंसा दियाang, तो आप समझ दीजे किहीं और से वो प्रभावित हो रहे हैं, अब कहां से प्रभावित हो रहे हैं, यह नहीं कहुँआर की जो जासूशी करने वाले लोग हैं, जो लोग वैसे पत्रगार होते हैं, राहूल गांदी को सुप्रियूम कोड्स से इस सपैंसे में बता वो सकता है कि अभी प्रेशांद में ने कहा कि सिप्रेंस कोड़् को जरूर न्याय मिलेगा, तो मेड़ारा हgression क्यूद गांना है कि रा आपको अदालतों में नहीं जाना चाहिए मैं पहले बहुत सारी लगाता था लगाता था फिर आमने बंद कर दी बंद इसलिए कर दी क्योंकि अगर जनता के बीच में आप उस मुद्धे को लेकर जाएंगे तो एक अजार लोग एक लाख लोग दस करोड लोग आपकी बास अजार जाएंगे तो हमारे वकील होते थे पी एल लेखी मैंननको का हमारी तो आज जीत हो गई कल फेवर में फैंस लाएगा उन्होंने का देखो शाम तक क्या होता है तो छे बच के 11 मिनट पे शे दस पे उन्होंने नोटिस किया छे गज के 11 मिनट पर दिली हाई कोड के मुखे नए जीश ने दिली हाई कोड का रोस्टर बदल दिया और हमारा केस जो है अगले दिने गुपता जी ते उनके लगा और गुपता जी ने सुवे आतिल कार्ट केस डिस्मिस तो आप समझ लीडिये जज बदलने से फैंसले बदल जाते हैं जज बदलने से वकील बद इस देश में हमेशा पूजा हुई है विक्टिम के साथ जो खड़े हुए है आप सड़क पर किसी कुत्ते को मारेंगे तो लोग आपको कहेंगे जानवर को क्यो मार रहा है तो आप जो है विक्टिम बनकर राहुल गांदी को जो ने विक्टिम गार्ड खेलने का जो मौका दिया है वो इसके लिए परिशानी का कारण बनेगा और राहुल गांदी को चाहिए कि 90 दिन का टाइम है उससे जो है अपनी पेटिशन सुप्रिम कोड में लेकर जाने में जित्ति देरी करेंगे तो आपको याद है जब सूरत कोड का फैसा आया था और उन्हें सेशन में हें घार करनी थी तो भारतियों पार्टी के नीता कहते थे का राहुल गांदी अपील क्यों नहीं बना डायर कर है उन्हें तारिक से शोप्रीम कोड से है उसको पॉइंट वाइज बना दिया है अब जो के जिस जच के लगना है वह आप देखते ही आभी बता देंगे कि फ़लानी पोर्ट में लगेगा फ़लाने आदनी को इन पास लगेगा फ़लाना जच सुनेगा और ऐसे में मैं कह सकता हूं कि इस समय जो इस मामलेग में जो बेंच बैठेंगी वह हराल में राहूल गांदी को फैंसा देगी राहूल गांदी इको मदद देगी उसके पक्ष में एक और इससजाग का जो इमामला है इस सुनवाई चाहे होती रहे लेकिंग उन्हें प्रक्षकृट्च चावर पर इस्थखन मिल जाएगा और ऑडालत से बड़ी आदालत है देश के न्याय दीशों के विवेक से ज्धादा नहीं कहते हम से जो भी फैसला इस देश की देश कि देश करेगी तो कि सवाल समस्क्राइब लेंगे सारी यह कोड़ के खिलाब अतनी सारी बाते कि when तो इसमाने का नियुक्त पाइदा में पानना आपके यहां पाइदा चाहिए ने उपर आपको अपनी बात कहने का मौका मिलता है कैसे मिलता है नाथू राम गॉड्स ते तो यह आपके तरक में ताकत होनी चाहिए एक प्रेटफॉर्म मिलना चाहिए प्रेटफॉर्म मिलने के बदले अगर आपको हो के दिया आपने गलत बात के अगर मेरी कोई बात गलत है तो मैं उसको चनौती देता हूं अगर द्रेस और अड्रेस की कीमत आज भी हिंदुस्तान में है अदालत में है यह सच्चाई है और इसे सब लोग जानते हैं तबी तो बड़ा वकील करते हैं क्यों आदमी कोशिश करता है कि मेरे पक्ष का जो है जा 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 आए तम मेरा फैंसा सुना जाए जिसे विड़ो श गलत फैंसली देते हैं इस देश की सुप्रेम कोट नहीं फैंसा दिया था हमारे जारखन मुक्ति मोर्चा सांसद रिश्वत कांड में के MP अगर सांसद के रूप में कारे करता है तो रिश्वत ले सकता है तीन जजोने का रिश्वत ले सकता है अगर संसद में आज के दिन बलतकार करके कोई MP बलतकार करते तो उस पेस कोई फैयर दज नहीं हो सकती उस फैंसले की वज़े से तो आप यह मत कहिए यह मत समझे ऐसे में दस से जादा फैंसले इस तो आप सकता हूं इस देश की सुप्रिम कोट नहीं का था कि अगर अमर्जंसी के दौरान किसी आम आदम कि मैंने गलत प्लीडिंग की थी तो आदमी और सुप्रिम कोट गलत कर सकती है करती है लेकिन उसमें सुधार की संभावना है यही एक उम्मीद की करते हैं बहुत बहुत शुक्रिया सर्थ अब जंता पर छोड़ जैते हैं आप लोग जो बुच कहना निचे कमेंट कीजेग वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजेगा राहूल गांधी के लिए क्या फिर से एक बार अपना विप्टिम कार्ड खेलने का मोका मिला है उन्हें यह भी बताएगा किसी और एपिसोड में रुदेजी से मुलकात कराएंगे तब तक लिए जीजिए जयासत